नमस्कार, मैं हूं अंकित अमन और आप देख रहे हैं BT News Bihar। अभी हम हैं बलिया लखमीनिया में, जहां पे हम गुजर रहे थे तो देखे कि सुंदर सा बहुत बड़ा लीची का एक बगान दिखा, जो कि हमको लगता है कई बीघों में फैला होगा, जो कि बहुत ही सुंदर से हमें लगाया हुआ दिखा कि सचमुच कोई व्यक्ति है जो इस तरह से प्रकृति के संरक्षण के लिए इतने करीने से अच्छे से सजा के पेड़ लगाए हैं। तो हम ये देखते हैं कि आप जानते हैं कि अभी प्र-, अ, प्रकृति पे कितना ज़्यादा प्रदूषण का खतरा है, हर तरह से प्रकृति प्रदूषण से प्रदूषणमय हो चुकी है। तो आज के ज़माने में पेड़ लगाना, हर बार वैज्ञानिक होते हैं, पर्यावरणविद हैं, सब अपील करते हैं कि आप पेड़ ज़रूर लगाएं। तो इस तरह का एक हमें प्रोजेक्ट दिख रहा है कि जहां पर करीने से बीघा का बीघा पेड़ ही लगा हुआ है और ये सब लीची का पेड़ है। तो यहाँ के कुछ ग्रामीण हैं, जरा इनसे जानते हैं कि किनका है, किनके दिमाग में ये आइडिया आया और इस बगान में जो खेती हो रही है सबका क्या महत्व है, ये सब जानने के लिए यहाँ एक आदमी है, इनसे हम जानते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
सुधीर सिंह।
आ, ये जो बगान दिख रहा है किनका है ब-, बगान?
रामानंद बाबू सदानंदपुर का।
अच्छा, तो ये जो आपको, अ, लग, दिख रहा है ये कई, अ, बीघा का दिख रहा है, कितना बीघा हो जाएगा लगभग?
लगभग तेरह बीघा।
लगभग तेरह बीघा का ही प्लॉट है ना? अच्छा, तो आप देख सकते हैं लगभग ये तेरह बीघा का प्लॉट है जिसमें सिर्फ लीची लगा हुआ है। अच्छा, तो लीची में भी आप जा-, बताइए कि किस किस प्रकार का लीची है यहाँ लगा हुआ?
शाही या चाइना।
अच्छा, तो शाही और चाइना दो किस्म का लीची पूरे, अ, बीघा में, पूरे तेरह बीघा में लगा हुआ है। अच्छा, तो इसी में थोड़ा हम चलते हैं अंदर, बगान चलते हैं, देखते हैं। अ, जरा आप हमें मदद करेंगे, चलिए जरा बताइएगा कि, अ, लीची के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा, अ, मतलब तरीके से लीची का पेड़ लगाया गया है, अच्छे से करीने से लगाया गया है। अ, शायद एक अच्छा नमूना है ये, अ, कि हम कह सकते हैं कि पर्यावरण को बचाने के लिए।
देश के
और शायद क्या इस लीची का प्रयोग व्यावसायिक तौर पर भी होता है क्या? यहाँ का लीची बेच-, बेचा भी जाता है?
हाँ, बेचा भी जाता है।
तो कहाँ कहाँ बेचा जाता है?
देश के भिन्न भिन्न राज्यों में जाता है।
मतलब यहाँ से देश के विभिन्न विभिन्न राज्यों में चला जाता है। किन किन राज्यों में ज़्यादातर जाता है, अ, कहाँ से इसका डिमांड?
मुंबई मुंबई, दिल्ली, कानपुर, क्या कहते हैं उसके बाद आपको इलाहाबाद, सब जगह भिन्न भिन्न शहरों में, महानगरों में ये सब लीची जाता है।
तो आप देख सकते हैं कि बेगूसराय में आपको जानकर आश्चर्य होगा कि अपने ही बेगूसराय के बलिया स-, अ, बलिया में आप देख सकते हैं इतना अच्छा एक प्रोजेक्ट है जहां पे ये पर्यावरण को बचाने का तो काम हो ही जाता है, क्योंकि क-, बीघा का बीघा पूरा लीची ही लगा है। तो आप जानते ही हैं कि पेड़ कितना महत्वपूर्ण है हमारे प्रकृति को बचाने के लिए। साथ ही साथ यहाँ के किसान हैं, एक अच्छे माइंडसेट को लेकर आए कि इन लीची का प्रयोग व्यवसायिक रूप पे भी हो रहा है और जानकर मुझे आश्चर्य हुआ कि अपने बेगूसराय से ये लीची महानगरों में जाकर एक्सपोर्ट किया जा रहा है और वहां पर बेचा जा रहा है। ये बहुत अच्छा लगा हमें जानकर कि अपने बेगूसराय में भी ऐसा प्रोजेक्ट है, बेगूसराय के बलिया में। और भी है, जरा यहाँ काम देखते हैं, मजदूर देखते हैं, उनसे बात करते हैं। बाबा क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम भूखो है।
तो यहाँ के लीची जब लीची का समय होता है या अभी तो सालों भर क्या आप आप ही रहते हैं देख रेख?
जी हाँ हम यहाँ का ये रखवार हैं।
अच्छा, तो कैसे क्या क्या देख रेख करना पड़ता है, किस तरह से इन लीचियों को रखना पड़ता है सालों भर ताकि अच्छा ये उपज दे सके?
उपज में मान लीजिए जैसे कि कोई खाद देसी खाद
अच्छा,
चारों बगल भी जो है थलिया करके
मतलब कोई भी मतलब प्राकृतिक खाद ही दिया जाता है, आर्टिफिशियल नहीं ना दिया जाता है?
जड़ को हाँ ना माने बस देसी खाद।
अच्छा, बस देसी खाद।
हाँ
उसमें क्या रहता है देसी खाद में?
जैसे गोबर है सड़ा हुआ बर्मी है उसमें मान लीजिए कुछ डी ए पी का अंश है पोटास का दे करके बस।
अच्छा, हाँ, अच्छा, अच्छा जी हाँ, बताइए क्या क्या और क्या क्या रहता है?
जैसे बर्मी का खाद में रहता है क्या कहते हैं केचुआ केल केला का कचुआ और उसके बाद कहते हैं जोकटी ये सब जो देसी तैयार किया जाता है बर्मी कंपोस्ट उसको हम लोग प्रति गाछ पाँच किलो हर साल इसमें माने पेड़ का जल्ला जो पतला वाला जल्ला होता है उस जल्ला में खोद कर करके दे करके उसको थलिया दिया जाता है।
जी, हाँ, हाँ हाँ। अच्छा, तो जरा हमें ये बताइएगा कि ये जो आ, मतलब इतना बड़ा आज विशाल जो बगान दिख रहा है, तो ये एक दिन में तो नहीं हुआ होगा, कई साल लग गए होंगे इसमें।
नहीं
तो कितने साल में लगभग ये डेवलप हो गया इतना बड़ा बगान सुंदर सा?
लग, लग, लगभग तैंतीस साल में।
तैतीस साल में ये पूरा बगान इस तरह का तैयार हो गया।
हाँ तैंतीस साल में।
तो हम कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं इस बगान के मालिक जो होंगे उनका एक लॉन्ग विजन होगा, बड़ा ही लंबा सोचे होंगे और आज तैतीस साल में इतने बड़े बगान को वो खड़ा किए हैं। और आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत है, पूरा किलोमीटर का मतलब बीघा का बीघा आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरती से यहाँ पर लीची लगाया गया है, जो कि दो दो नस्ल का है, एक शाही नस्ल का है, एक चाइनीज नस्ल का है, दो किस्म का लीची है जो कि यहाँ पे लगाया गया है। अच्छा, तो ये बताइए कि दोनों में क्या अंतर है दोनों नस्ल में?
दोनों नस्ल ठीक है।
अच्छा,
शाही पहले होता है चाइना उसके आठ दस दिन के बाद होता है।
हाँ, तो कुछ स्वाद वाद में अंतर होता है क्या?
दोनों दोनों जो है शाही का स्वाद और चाइना का स्वाद थोड़ा सा हल हल्का अंतर रहता है।
हाँ, तो मार्केट में व्यवसायिक रूप से किसका डिमांड ज्यादा रहता है?
शाही का शाही का।
शाही का। अच्छा, तो आप देख सकते हैं कि ऐसे भी हमारे बिहार में मुजफ्फरपुर है जहां का शाही लीची लीची बहुत फेमस है, जो कि विदेशों में भी सप्लाई किया जाता है। और यहाँ भी अपने बेगूसराय में बलिया में यहाँ पे जो आप देख रहे हैं प्रोजेक्ट, तो यहाँ पे भी ये जो बीघा का बीघा ये जो प्लॉट है, यहाँ से भी भारत के, सिर्फ बिहार ही नहीं भारत के कई महानगरों में यहाँ से सप्लाई किया जाता है यहाँ का शाही और चाइनीज लीची, जिसका मार्केट में अच्छा खासा डिमांड बना रहता है। तो आप लोग जब भी जब भी इस इलाके से गुजरेंगे तो यहाँ का आप एड्रेस जरा बता दीजिएगा।
यहाँ का एड्रेस बलिया स्टेशन से लगभग सौ मीटर पश्चिम, सौ मीटर पश्चिम
जी। बगान का नाम?
बगान का नाम, ये बगान का रा, रामानंद बाबू सदानंदपुर कोठी।
अच्छा, तो आपने सुना स्टेशन रोड से सौ मीटर दूर रामानंद बाबू का ये बगान है, जहां पर कभी भी आप गुजरते हैं, गुजरने का मौका मिले तो इस बगान को एक बार जरूर घूमें और यहां से सीखें कि आपके पास अगर जमीन है तो आप किस तरह से उसका यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, प्रयोग कर सकते हैं और इसे व्यावसायिक रूप से अच्छा खासा उसे मुनाफा भी कमा सकते हैं और पेड़ लगाकर प्रकृति के संरक्षण में भी अपना बहुत बड़ा योगदान दे सकते हैं। तो आपने अभी देखा कि अगर लीची के समय में आप इधर से गुजरें तो एक बार जरूर देखें, क्योंकि ये बहुत बेजोर नमूना है प्रकृति प्राकृतिक संरक्षण का भी और किसान के सशक्तिकरण का भी, कि किस तरह से अच्छे से अपने जमीन का प्रयोग करके यहाँ के किसान बहुत अच्छे से मुनाफा भी कमा रहे हैं, अलग-अलग महानगरों में यहाँ से भेज रहे हैं अपने लीची को। बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग बने रहिए BT News Bihar के साथ।